हाय बच्चा party, welcome to Commerce Adda 24/7। My name is Harsh and I am your business studies mentor. बच्चों, आशा करता हूं कि आप लोग की पढ़ाई बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी। अब नव, अब जो है नवंबर का महीना स्टार्ट हो चुका है। नवंबर, दिसंबर, जनवरी, आ, अगर देखा जाए तो आपके पास यही दो ढाई तीन महीने हैं जिनमें आपका प्री बोर्ड का एग्जाम भी होगा, जिनमें आपको अपनी प्रैक्टिकल फाइल्स भी तैयार करनी होंगी, जिनमें आपको अपना सिलेबस भी फिनिश करना होगा, जिनमें आपको रिवीजन भी करना होगा और फिर फरवरी से बोर्ड एग्जाम की तैयारी भी करनी होगी, राइट। तो चलिए इसी में आपको हेल्प करने के लिए एक और वीडियो आपके लिए लेके आया हूं, जहां पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं book 2 business studies class 12th के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या होने वाले हैं। अब देखो, जब मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात करता हूं तो मोस्ट एक्सपेक्टेड माना करो। एक्सपेक्टेड का मतलब क्या हुआ कि भाई ये जो टॉपिक्स मैं आपको बताने वाला हूं, इन टॉपिक्स से रिपीटेडली क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, सैंपल पेपर में पूछे गए हैं, प्री बोर्ड में पूछे गए हैं, हाफ ईयरली एग्जाम्स में पूछे गए हैं अलग अलग स्कूल्स में, और ये टॉपिक कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए आने के चांसेस ज्यादा होते हैं। मैंने हमेशा से आपको एक चीज बोली है कि पूरा सिलेबस पढ़ना है, 100% सिलेबस पढ़ना है और अच्छे से पढ़ना है, लेकिन जो टॉपिक्स आज बताने वाला हूं उनको और अच्छे से पढ़ना है, उनको ग्रैब करके जाना है कि अगर ऐसे टॉपिक एग्जाम में आ जाते हैं तो मैं उनको अच्छे तरीके से लिख के आऊंगा और मुझे पूरे मार्क्स मिलेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं अपने बुक 2 के सबसे पहले चैप्टर को, जिसका नाम है फाइनेंशियल मैनेजमेंट। सर आपने तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट के सारे टॉपिक्स यहां पे लिख रखे हैं, क्या सारे ही इंपॉर्टेंट है? नहीं बेटा, मैं आपको बताता हूं कि क्या क्या इंपॉर्टेंट है। मैंने हाँ यहां पे सारे टॉपिक्स वो लिख रखे हैं जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट में आते हैं, बट क्या क्या पढ़ना है वो आप मुझसे सुनते चलो। तो देखो, सबसे पहले बिजनेस फाइनेंस की डेफिनेशन आती है छोटी सी कि बिजनेस फाइनेंस क्या होता है और बिजनेस फाइनेंस क्यों इंपॉर्टेंस है, इंपॉर्टेंट क्यों है, क्या इंपॉर्टेंस है बिजनेस फाइनेंस की, ये आपको पढ़ना होता है। तो आप वो छोटी सी डेफिनेशन और छोटे मोटे चार पांच इंपॉर्टेंस के पॉइंट पढ़ सकते हो। बात करते हैं financial decision, dividend decision, investment decision, इन सब के फैक्टर्स इंपॉर्टेंट है तो वो आप पढ़ोगे, ठीक है। कैपिटल स्ट्रक्चर के 13 या 14 फैक्टर्स हैं, वो आपको पढ़ने हैं। कैपिटल बजटिंग की एक छोटी सी डेफिनेशन और कैपिटल बजटिंग डिसीजंस को अफेक्ट करने वाले 3-4 फैक्टर्स हैं, तो वो आपको पढ़ लेने हैं। Majorly majorly types of decision आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है, जैसे financing decision, dividend decision, investment decision और कैपिटल स्ट्रक्चर। इन सब के अंदर कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ फैक्टर्स हैं जो आपको अच्छे तरीके से समझने होंगे। इनके अलावा फिक्स्ड कैपिटल, वर्किंग कैपिटल आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां पे भी अगेन वही फैक्टर्स वाला सिलसिला चलता रहता है। ईबीआईटी ईपीएस एनालिसिस में आपको कुछ न्यूमेरिकल्स देखने के लिए मिलते हैं, कुछ नहीं करना होता है, दो कंपनीज का कंपैरेटिव एनालिसिस होता है कि हाँ भाई दो कंपनीज का ईबीआईटी अगर सेम है तो ईपीएस में क्या डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा अगर कोई इक्विटी इशू कर रहा है या कोई डेप्ट इशू कर रहा है। सिंपल है, अगर आप एक एग्जांपल भी पढ़ते हो तो आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। एक इलस्ट्रेशन अगर आपको Business Studies की बुक का समझ में आ गया है तो आप पेपर में कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप आराम से इसको कर सकते हो। तो बेसिक इंपॉर्टेंस टॉपिक क्या हुए? Types of decision, capital structure और फिक्स्ड कैपिटल, वर्किंग कैपिटल, यानी कि टाइप्स ऑफ कैपिटल से आपको क्वेश्चन देखने के लिए मिल सकते हैं। चलिए बात करते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर जिसका नाम है फाइनेंशियल मार्केट। अब देखो यार, फाइनेंशियल मार्केट शुरू होता है फाइनेंशियल मार्केट की डेफिनेशन से कि भैया फाइनेंशियल मार्केट क्या है और फाइनेंशियल मार्केट के फंक्शन से, एलोकेटिव फंक्शन, प्राइस डिसाइड करना, लिक्विडिटी प्रोवाइड करना, मार्केटेबिलिटी प्रोवाइड करना, ये सारे उसके फंक्शंस होते हैं, ये आप पढ़ लोगे आराम से। इंपॉर्टेंट, जो इंपॉर्टेंट में भी इंपॉर्टेंट है वो है कैपिटल मार्केट, उसके फीचर्स, मनी मार्केट, उसके फीचर्स। मनी मार्केट के इंस्ट्रूमेंट्स board एग्जाम में नहीं आते हैं, छोड़ सकते हो। प्राइमरी मार्केट, सेकेंडरी मार्केट और उनके फीचर्स। प्राइमरी मार्केट के मेथड्स ऑफ फ्लोटेशन भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें offer through prospectus, offer for sale, private placement, e IPO और राइट इशू ऑफ शेयर्स आते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की फाइनेंशियल मार्केट चैप्टर के अंदर सेबी। बेटा सेबी कब स्टैब्लिश हुई, सेबी आ, को स्टैटरी पावर्स कब मिली, है ना, वो आपको पढ़ना होगा। सेबी के तीन फंक्शंस हैं, प्रोटेक्टिव, रेगुलेटरी और डेवलपमेंट फंक्शन, वो आपको पढ़ना होगा। स्टॉक मार्केट की बात की जाए तो बीएसई एनएसई के बारे में आप थोड़ा बहुत पढ़ सकते हो, और डीमटेरियलाइजेशन की प्रोसेस यानी कि डीमैट अकाउंट क्या होता है, डिपॉजिटरी क्या होता है, स्क्रीन बेस्ड ट्रेडिंग क्या होता है, सेटलमेंट प्रोसीजर क्या है जिसमें नौ स्टेप्स हैं, ये सारी चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। खासकर डीमटेरियलाइजेशन क्या होता है, the holding of securities in electronic form is known as dematerialisation, और डीमैट अकाउंट खोलना पड़ता है जस्ट लाइक आप बैंक अकाउंट खोलते हो, तो इसके बारे में आपको यहां पे पढ़ना होगा। तीन जो सबसे मेजर टॉपिक यहां पे है वो है अलग अलग टाइप्स ऑफ मार्केट और सेबी और सेबी के फंक्शंस। ठीक है, अब आते हैं, बात करते हैं अपने Business Studies के सबसे बड़े चैप्टर की जिसका नाम है मार्केटिंग। और मार्केटिंग एक ऐसा चैप्टर है बेटा जिसका वेटेज भी सबसे ज्यादा है, 11 से 12 नंबर का मार्केटिंग आपको देखने के लिए मिल सकता है अपने board एग्जाम में। कितने? 11 से 12 नंबर का, यानी कि अगर आप मार्केटिंग अच्छे से पढ़ लेते हो तो 11-12 नंबर आप अकेले इस चैप्टर से गेन कर सकते हो। क्या क्या पढ़ना है ध्यान से सुनिएगा। मार्केटिंग के चैप्टर में तीन मेजर इंपॉर्टेंट ची, चीजें हैं। क्या क्या? मार्केटिंग के फंक्शंस बहुत इजी हैं, आराम से समझ में आ जाएंगे। मार्केटिंग मैनेजमेंट के कंसेप्ट और मार्केटिंग मैनेजमेंट की फिलोसफीज दोनों एक ही चीजें हैं। पांच कंसेप्ट हैं, production concept, product concept, selling concept, marketing concept और सोसाइटल मार्केटिंग कंसेप्ट। ये पांच के पांच कंसेप्ट आपको जरूर से जरूर पढ़ लेने हैं। बात करते हैं marketing, four P's of marketing mix, product, price, place, promotion. अब तुम, अब, अब आप लोग सुनिएगा ध्यान से बेटा। प्रोडक्ट मिक्स में पैकेजिंग आता है, पैकेजिंग आता ही आता है तो वो आपको पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है। इसके अलावा लेबलिंग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है पैकेजिंग के अलावा। ब्रांडिंग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है प्रोडक्ट मिक्स के अंदर, तो ये आप लोग को पढ़ना ही पढ़ना है। प्राइस मिक्स की बात की जाए तो फैक्टर्स अफेक्टिंग प्राइस डिटर्मिनेशन, तो जो फैक्टर्स होते हैं किसी भी प्रोडक्ट के प्राइस को तय करने से पहले कंपनीज जिनको कंसीडर करती हैं, उन फैक्टर्स अफेक्टिंग प्राइस डिटर्मिनेशन को आपको पढ़ना होगा प्राइस मिक्स के अंदर, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक है। बच्चों प्लेस मिक्स की बात करते हैं तो प्लेस मिक्स में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, जिसमें zero level, one level, two level और three level channels of distribution आते हैं, जिसको आप लोग डायरेक्ट और इनडायरेक्ट की कैटेगरी में भी बांटते हो। सर इसके अलावा इसके अलावा यहां पे आपको ट्रांसपोर्टेशन और वेयर हाउसिंग के बारे में भी पढ़ना होता है। तो ट्रांसपोर्टेशन को बिल्कुल भी आप छोड़ के नहीं जा सकते हैं, वेयर हाउसिंग को बिल्कुल भी आप छोड़ के नहीं जा सकते हैं। ये ऐसे टॉपिक है जो आपसे एमसीक्यू में पूछे जा सकते हैं। अगर मैं चार नंबर छह नंबर की बात करूं तो प्रोडक्ट मिक्स से चार नंबर छह नंबर में क्वेश्चन आएगा, प्रमोशन मिक्स से चार नंबर छह नंबर में क्वेश्चन आएगा। अब प्रमोशन मिक्स में चार एलिमेंट होते हैं, क्या क्या है ध्यान से सुनिएगा। आ, सबसे पहला है आपका एडवर्टीजमेंट। भैया एडवर्टीजमेंट से क्वेश्चन आते हैं, एडवर्टीजमेंट के फीचर से आते हैं। इसके अलावा पर्सनल सेलिंग और एडवर्टीजमेंट में कंपैरिजन आता है, तो ये आपको चार या छह नंबर में देखने के लिए मिल सकता है। पब्लिक रिलेशन थोड़ा कम इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप इसको थोड़ा हल्का पढ़िएगा, लेकिन हाँ पढ़िएगा जरूर। और जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है सेल प्रमोशनल टेक्निक्स। तो भैया सेल प्रमोशन टेक्निक्स भी आपको यहां पे पढ़नी रहेंगी। तो बच्चा पार्टी मोटी मोटी बात आप समझ गए होंगे कि मार्केटिंग इंपॉर्टेंट है, ग्यारह बारह नंबर का पेपर मार्केटिंग से आता है। आपको इसमें मेजर चीजें कवर करनी होंगी जो मैंने आपको यहां पे बोर्ड पे बताई हैं, ठीक है। बाकी जितनी भी चीजें हैं वो भी आपको कवर करनी है, बट यहां से आपको ज्यादातर क्वेश्चंस देखने के लिए मिलेंगे। और हाँ, ये आप कह सकते हो कि मार्केटिंग के चैप्टर का एटी परसेंट चीजें मैंने यहाँ पे लिख दी हैं। तो क्योंकि भैया देखो पूरा चैप्टर ही इंपॉर्टेंट है तो मैं क्या छोड़ूं और क्या बताऊं, तो इसलिए मैंने आपको ज्यादातर चीजें बता ही दी हैं जो इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाली हैं। बात करते हैं कंज्यूमर प्रोटेक्शन, जो कि आपका लास्ट ट्वेल्थ चैप्टर है, इस बुक का चौथा चैप्टर, पूरे Business Studies के सिलेबस का बारहवां चैप्टर जो आपका बनता है। बेटा इसमें राइट्स, कंज्यूमर के राइट्स, ठीक है, आ, पांच या छह राइट्स आपको पढ़ने हैं। कंज्यूमर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज, कंज्यूमर को क्या रिलीफ मिलते हैं, कॉम्पनसेशन क्या मिलता है, वो आपको राइट्स, रिलीफ्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज, ये तीन आर जो है वो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं। बहुत सारे क्वेश्चन यहां से आपसे पूछे जाते हैं। बात करते हैं रीड्रेसल एजेंसी की। तो रीड्रेसल एजेंसी में भैया डिस्ट्रिक्ट फोरम, डिस्ट्रिक्ट फोरम का amount, state commission, state commission का amount, national commission, national commission का अमाउंट, और अगर डिस्ट्रिक्ट फोरम से खुश नहीं है तो स्टेट कमीशन कब जा सकते हैं, कितने दिनों में जा सकते हैं, स्टेट कमीशन से खुश नहीं है तो नेशनल कमीशन कब जा सकते हैं, कितने दिनों में जा सकते हैं, नेशनल कमीशन से खुश नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट कब जा सकते हैं, कितने दिनों में जा सकते हैं, ये और अमाउंट ऑफ वैल्यू जो कॉम्पनसेशन का अमाउंट होता है वो आपको यहां पे पढ़ना ही रहेगा। तो rights, responsibilities, reliefs, redressal agencies, who can be a consumer, और अगर आपको पढ़ना है तो आप एनजीओज के बारे में भी पढ़ सकते हो कि एनजीओ के क्या फंक्शंस हैं।
बच्चों आई होप कि आपको ये सारे के सारे टॉपिक्स अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे और आपको इन टॉपिक्स पे अपनी जो होती है ना नजर गड़ा के रखनी है, इन टॉपिक्स को बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप लोग को business studies सीयूईटी एग्जाम से रिलेटेड या आपके किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड, किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, किसी भी क्लास से रिलेटेड कुछ भी डाउट पूछना हो तो आप मेरी इस ऑफिशियल मेल आईडी पे मुझे मेल भी कर सकते हैं, Harsh dot Suryavanshi at the rate Adda two four seven dot com. आप इसको देख लो और इसको नोट भी कर सकते हो, राइट। तो बच्चों आई होप कि आपको आज की ये जो वीडियो थी ये अच्छी लगी होगी। आपको ये जो दोनों वीडियोस है, बुक वन के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए हैं, बुक टू के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए हैं। अब कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे आपको क्लासेस चाहिए वो आप कमेंट करके बताओ, और इसके अलावा क्या-क्या वीडियो आप चाहते हो चैनल पे जो आपके लिए हेल्पफुल हो सकती है वो भी आप कमेंट करके बता सकते हो। So thank you so much, मिलते हैं किसी और नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो के अंदर। Thank you so much, all the very best and जय हिंद।